आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में बोला गया कि अपने पास एक vacuum cleaner है जो कि फ्लोर पर रखा गया। जब उसे स्विच ऑन करेंगे तो स्मॉल एंगल से वो टर्न होके फिर रुक जाएगी। ये क्यों होता है ये पूछ रहा है। तो अपन मान लेते हैं कि ऐसा vacuum cleaner पाइप ऐसा मुड़ा हुआ है मतलब सर्कुलर मोशन में, सर्कुलर पाथ में है। तो यहाँ से जब vacuum cleaner ऑन करेंगे तो यहाँ से एयर प्रेशर की वजह से इस तरफ एयर ब्लो होगी। तो अगर इस तरफ एयर ब्लो हो रहा है तो प्रेशर किस तरफ, इस तरफ लगेगी अपन को, जो सूडो फोर्स लगेगी। तो प्रेशर की वजह से इस तरफ अपन को फोर्स लगेगा। जैसा एक सर्कुलर मोशन मान लेते हैं कि इस तरफ अगर फोर्स है तो सर्कुलर मोशन में जिस तरफ, जिस पाथ में वो जा रहा है तो उस पाथ में ऐसे जाएगा, पर उसकी लीनियर वेलोसिटी जो है वो इस तरफ रहेगी। तो लीनियर वेलोसिटी की वजह से, इसकी वजह से कितने एक्सेलरेशन मिलेगा, एफ बाई एम एक्सेलरेशन मिलेगा, और इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है। तो v is equals to U plus A T से इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है और एक्सेलरेशन अपन को पता है कि F by M into T. तो इतने वेलोसिटी से या उतने टाइम बाद ये आगे जा, जाएगा। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा कि जो यहाँ पे जो फ्रिक्शनल फोर्स रहेगी, ठीक है, यहाँ पे जो फ्रिक्शनल फोर्स इस फ्लोर पे रहेगी वो बैलेंस कर देगा इस एक्सेलरेशन या इस फोर्स से, ठीक है। तो इसके बाद कुछ देर चलने के बाद फिर से वो रुक जाएगा, तो कोई एक्सेलरेशन नहीं लगेगी उस पर। सो इसकी वजह से जैसे चालू करते हैं वो पीछे की तरफ फोर्स मिलता है तो पीछे जाता है, फिर कुछ देर बाद वो रुक जाता है। तो यही चीज़ यहाँ पे पूछा गया कि स्मॉल एंगल से वो रोटेट होके क्यों रुक जाता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।